मुझे मुझे से अगए मुझे से मुखबत है मुझे शब आपको मेरो मुदेद इन आखों का खरक आशो इन आखों का खरक आशो तुभे मेरी कसों देदो अगर मुझे तो होच पत्र है मुझे सब अपको लिभादेदो अगर उजदे मुझे से तुम तुम ने अपको आशो बना लूँ तो करा रहा है एक चलिए इसको फिली दुनिया की लाइना है एक और माता भवती पारवती ने सुन्जर पुत्र प्रात तक्रटे के लिए पुल्यक वर्ष किया और जो पुल्यक वर्ष किया पुत्के वो ध्यापर में पुरोहित को बुलाया गया और पुरोहित जी कोई और नहीं थे शरत कुमार जी थे जब वो पुजय सवात हुई बेला दच्छणा की आई तो बाता पारवती कहती है कि पुरोहित जी इस वर माग लिजे आपको क्या चाहिए पुले मेरे मन का दान करेंगे या पुले हाँ जरूर करोगे सुनिया की तहीं चे प्रारा मोहता है तुम्हारे दान की जर्चा सदा होती रहे महीमा तुम्हारे दान की जर्चा सदा होती रहे महीमा अर महीमा अर महीमा पुन्यक बित की फे अनोखी चाहेगी महीमा यह प्रत का फल सफल होगा न खाली चाय की पोली तुम्हें वरत किया है इस प्रत का जो फल है वो सफल हो जाएगा यह मेरी बात यह मेरी बोली खाली नहीं जाएगी लेकिन अर मैं मागूं मैं मागूं अर इस प्रत का फल रहे निस फल जो खाली चाय की जोड़ी मैं मागूं जो वही दोगी मुझे पहले बचल दे दो मैं मागूं गा वही दोगी मुझे पहले बचल दे दो तच्छी हो तुम तच्छी हो तुम तच्छी हो तुम तच्छी आपे उधे अपना सजल दे दो मैं मागूं मागूं जावी दो तच्छी हो तुम ट्चित हो तुम मैं मैं मागूं जोगी मुझे पहले वचन दे लो तक्ष हो तुम तक्षणा में मुझे अपना सजन दे लो आया गर्वादी सजन दे लो पिपिली में यको चपता पुप्रितो लिपत रिसी मुनी लगरबा गुरु भिश्वादी पहुँच गए और कहा महाराथ दसरत से कि महाराथ तक्षणा में यको चपता पुप्रितो लिपता पुप्रितो लिशी मुनी लगरबार खाबर पाते असुर दल्म के आगे चल्म फिरिधा किसी मुझियां के उपर आगर के जुरू पढ़ाते हैं किसोचा किसोचा जाके दसरत ढगो हम जाके हाथ भैलाएं आपसे मांग करके हम लखन और राम ले जड़ाएं अमंगल है अरे कानल में इने जंगल में अमंगल है अमंगल है अरे कानल में हमें मंगल भवन दे दो हमारी रियत को रच्छा को हमारी रियत को रच्छा को निमत अपो ले लड़न दे दो कि मारी रच्राट राच्छा को कि मारी रहिज राच्छा को राच्छा को नाला ने बहुत बहुत आसिर्वार दिया है तुम्हें और ग्यादू में दिल के उसिवाँ है बेटा तुम्हों को हमारी उमर लग जा है अगने हमारे गुर्वर जो बंचा सील है उनके द्वारा ये असिर्वाद प्राप्थ हुआ है उनके चड़ों में बुड़ों नमन करते हुए सदेवा असिर्वाद की कामला करता हूँ कहना है अरे हमारी याको लच्छा को अन्निपदो अपने लाला ने को गुरुदी गुरुबर नाला एक प्रियास और लिख लेए एक प्रियास पत्ली से पती मागा जा रहा है अपना सजन दे दो पिता से पुत्र मागे जा रहे हैं अपनी ललन दे दो रिष्टे चल रहे हैं पती पत्री पिता पुत्र लेकर तीसरा रिष्टा दिखे जा रहा हूँ अब कारू एक घूंदे घूंदे पूप में पहुंच गये तिनके के सहाने उड़के पितर लटके हुए थे उल्टे पूछा गया कि आप उल्टे क्यों लटके हैं कि हमारे उपन्स नहीं चल रहा है हमारा एक पुत्र है जिसका नाम जरत कारू है वो विवाह नहीं कर रहा है और जब विवाह नहीं कर रहा है अधिजे गर से देखा नहीं जाता आप नहीं नाम की लड़की मिलेगी तो मैं दिवाह जरूर करो आपने खेल अरे हमारे नाम की कन्या नहीं कहीं आर मिलती है आपने बिन असादी ये पिपरों की कदी दिल की लखिलती है अरे बिना इक पात्र के उनका नहीं तादन होगा मगर मेरे नाम की लड़की से जब मेरा बारी रहा होगा तो दाला जी वास की नाग से बोले वास की नाग से बोले विसी जरतकारू मंचला मेरे पितरों को सुखद चेनों अमन देदो मंचला मेरे पितरों को सुखद चेनों अमन देदो